हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शिवानी, वेलकम है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। फ्रेंड्स, जितने भी ITI के छात्र हैं, आप लोगों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट चीज़ जो है अपडेट्स आई हैं। आप लोग थंबनेल पढ़ ही चुके होंगे फ्रेंड्स, आप लोग के practical पे जो है अब काफ़ी ध्यान दिया जाएगा। जी हाँ, तो चलिए हम लोग लाइव देख लेते हैं, आप लोग को दिखाते हैं क्या अपडेट आई है, practical पे क्या ध्यान ध्यान दिया जाएगा, ताकि आप लोग का जो है फ्यूचर इससे संभलेगा और आप लोग को जॉब में जो है कोई भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। चाहे आप वो छात्र हैं जो अभी परीक्षा दे रहे हैं, आप लोग भी ध्यान से सुनिएगा, चाहे 2020 के छात्र हैं, 21 के छात्र हैं, चाहे कोई भी छात्र हैं, आप लोग सभी के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट अपडेट्स आई हैं। लाइव हम आप लोग को दिखाएंगे, आप लोग खुद भी पढ़ सकते हैं। तो फ्रेंड्स, वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा, क्योंकि ऐसी पल पल की खबर आपको मेरे माध्यम से हमेशा मिलती रहेंगी। तो चलिए वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करते हुए वीडियो को स्टार्ट कर लेते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हो फ्रेंड्स, जितने भी ITI के छात्र हैं, आप लोगों के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण अपडेट्स आई हैं। यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है कि ITI में practical पर जोर, मनीष सिसोदिया ने प्रिंसिपल को जल्द प्रोग्राम ऑफ एक्शन तैयार करने के लिए दिया निर्देश। यानी कि practical पर जो है आप लोग का अब बहुत ज़्यादा जो है फोकस किया जा रहा है। तो देखिए फ्रेंड्स, यहाँ पे क्या लिखा गया है, जितने भी ITI के छात्र हैं आप लोग के लिए काफ़ी इम्पोर्टेंट चीज़ है। यहाँ लिखा गया है कि दिल्ली की ITI में अब ज़्यादा से ज़्यादा जो है practical कराने का जोर दिया जाएगा। तो सिर्फ यहाँ जो है दिल्ली की बात की गई, लेकिन आप लोग को पता है कि जो भी ITI में चीज़ें कराई जाती हैं वो सभी स्टेट में कराई जाती है, सिर्फ दिल्ली में ही नहीं होंगी। तो आप लोग किसी भी स्टेट के छात्र हैं, आप लोग ध्यान से सुनिएगा, क्योंकि ये जो है दिल्ली से आई है अपडेट, इसलिए यहाँ पे दिल्ली का नाम लिखा गया है। लेकिन सभी जगह पे आप चाहे बिहार से हों, उत्तर प्रदेश से हों, चाहे आप झारखंड से हों, किसी भी स्टेट से हों, सभी जगह ये चीज़ें लागू होंगी। देखिए फ्रेंड्स, ये दो, दो सितंबर की अपडेट्स है जो कि काफ़ी लेटेस्ट है। यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है कि सिसोदिया ने कहा कि यह प्रोग्राम ऑफ एक्शन बनाकर विद्यार्थियों को ज़्यादा से ज़्यादा practical कराने का मौका दिया जाए, जिससे कि जब वह अपने कोर्स को पूरा करने के बाद जॉब मार्केट में जाएं तो उनके पास अपने कोर्स का पूर्ण व्यवहारिक ज्ञान हो। यानी कि practical के लिए काफ़ी जोर दिया जा रहा है, क्योंकि आप लोग के फ्यूचर के लिए ही यह जो, जो है सोचा जा रहा है। यहाँ पे साफ साफ लिखा गया है कि ऐसा जो है किया जाएगा, एक्शन लिया जाएगा जब आपके practical पे, तो जितने भी छात्र हैं उन जो जब कोर्स पूरा करके जॉब के लिए जाएंगे तो उनको जो है आसानी होगी, कोर्स का जो है पूर्ण व्यवहार उनको ज्ञान होगा, क्योंकि practical करने से ही सारा चीज़ जो है आप लोग का क्लियर किया जाएगा। क्योंकि सिर्फ एग्ज़ाम देने से कुछ भी नहीं होता जब तक आप लोग का practical नहीं करवाया जाएगा। आप लोग को पता होगा कि जितने भी बड़े बड़े जो कोर्स होते हैं, जैसे कि आप लोग मान लीजिए कि जैसे कि बीटेक के छात्र जो होते हैं, पॉलिटेक्निक के जो छात्र होते हैं, उन सभी छात्रों को क्या किया जाता है, practical पे जोर दिया जाता है। मतलब practical उनको बहुत अच्छी तरीके से करवाया जाता है ताकि उनको बहुत ज़्यादा एक्सपीरियंस होता है। देखिए फ्रेंड्स, बहुत सारी चीज़ें आप लोग को पता होगी कि अगर आप किसी चीज़ को पढ़ते हैं और किसी चीज़ को आप खुद प्रैक्टिकली उसको करते हैं, अनुभव करते हैं कि किस तरीके से ये होता है, तो उसमें काफ़ी अंतर होता है। कोई चीज़ पढ़ने में और उसी चीज़ को practical करने में जो है आपके दिमाग में जो अंदर तक चला जाता है कि इसको इस तरीके से प्रैक्टिकली करने से ये रिज़ल्ट आता है। तो इसलिए practical पे जो है जोर बहुत ज़्यादा दिया जाएगा। और देखिए एग्ज़ाम, practical एग्ज़ाम पे भी काफ़ी जोर दिया जाएगा। देखिए यहाँ बताया गया कि दिल्ली की ITI में अब ज़्यादा से ज़्यादा practical कराने का जोर दिया जाएगा, जिससे कि छात्रों का लर्निंग गैप ख़त्म हो और उन्हें कोर्स को पूर्ण व्यवहारिक ज्ञान मिले मिल सके। उप मुख्यमंत्री मनीष सिसोदिया ने गुरुवार को सभी ITI प्रिंसिपल को जल्द से जल्द एक प्रोग्राम ऑफ एक्शन तैयार करने का निर्देश दिया गया है। उसके बाद यहाँ बताया गया है कि सिसोदिया ने कहा कि यह प्रोग्राम ऑफ एक्शन बनाकर विद्यार्थियों को ज़्यादा से ज़्यादा practical कराने का मौका दिया जाए, जिससे कि जब वह अपने कोर्स को पूरा करने के बाद जॉब मार्केट में जाएं तो उसके पास अपने कोर्स का पूर्ण जो है ज्ञान हो। जी हाँ। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पे देखिए कि साफ साफ यहाँ पे क्या बताया गया है कि उप मुख्यमंत्री जो हैं शिक्षा मंत्री मनीष सिसोदिया गुरुवार को दिल्ली सरकार के ITI में क्राफ्टमैन ट्रेनिंग स्कीम में टॉप करने वाले विद्यार्थियों को सम्मानित किया। CTS के तहत ऑल इंडिया ट्रेड टेस्ट में शिवा के प्रथम, यहाँ पे सभी का नाम दिया गया फ्रेंड्स, जो कि पढ़ना का इम्पोर्टेंट नहीं है, जो टॉप किए हैं उनको जो है सम्मानित किया गया था। इस अवसर पर मुख्यमंत्री ने कहा कि ITI जैसी संस्थानों से ट्रेनिंग लेकर हुनरमंद छात्र भविष्य की नई जो है इबारत लिखेंगे। हमारा देश विकसित तभी बनेगा जब देश का हर युवा जो है युवाओं में कौशल होगा। इस दौरान उन्होंने विद्यार्थियों से संवाद भी किया, यानी कि विद्यार्थियों से बातचीत की है और विद्यार्थी की जो भी प्रॉब्लम होती है, खास करके ITI के छात्रों की जो जो भी परेशानियां हैं उस पर जो उन्होंने गौर फरमाया है। और यहाँ बताया गया कि सिसोदिया ने कहा कि कोरोना के कारण छात्रों की पढ़ाई का काफ़ी नुकसान हुआ है। ये आप लोग को भी पता है कि कोरोना के कारण छात्रों की पढ़ाई काफ़ी नुकसान हुआ है, इसलिए विद्यार्थियों को ज़्यादा से ज़्यादा practical कार्य करने में समय बिताने का मौका दिया जाएगा। जी हाँ, जो आप लोग का नुकसान हुआ है कोरोना के कारण, उसके लिए अब practical पर ज़्यादा जोर दिया जाएगा, क्योंकि जो नुकसान आप लोग बहुत सारे 2020 के जो छात्र हैं मान लीजिए, उनका एक साल तो वैसे ही चला गया, उन्होंने एक साल कोई पढ़ाई ही नहीं की, जो थोड़ा बहुत ऑनलाइन क्लासेस की वो की। तो इसलिए अगर 2020 के जो छात्र हैं उनको अगर practical अभी करवाया जाए, जोर दे करके बहुत ज़्यादा ध्यान दिया जाए practical पे, तो उनका एक साल का जो छूटा हुआ है कोरोना के कारण वो भी कवर हो जाएगा। तो इसलिए ये चीज़ें यहाँ लिखी गई हैं। दो के छात्रों के साथ भी ऐसा ही हुआ है, एडमिशन लेने के बाद उनकी कभी क्लास हो नहीं पाई है। उसके बाद बताया गया कि उन्हें ITI को और बेहतर करने के लिए जो है देखिए बताया गया है कि विद्यार्थियों की फीडबैक मांगे ताकि उन्हें वर्ल्ड क्लास ट्रेनिंग दी जा सके। यानी कि अब जो है विद्यार्थियों के फीडबैक पे ही जो है सारा कुछ प्रोसेस होगा। विद्यार्थियों से पूछा जाएगा कि आपको क्या परेशानी है, तो उस परेशानी को आप बताइएगा, तब उसमें चेंजेस किए जाएंगे। उसके बाद बताया गया है कि दिल्ली के उन्नीस सरकारी ITI में विद्यार्थियों को उन उनचास ट्रेड में ट्रेनिंग करवाई जाती है। इस संस्थानों में लगभग ग्यारह हज़ार विद्यार्थी दाखिला लेते हैं। ट्रेनिंग के बाद अस्सी फीसदी से ज़्यादा विद्यार्थियों को रोजगार मिल जाता है। तो इस तरीके से फ्रेंड्स आप लोग अपना फीडबैक ज़रूर दीजिएगा, क्योंकि अगर आप दिल्ली के छात्र हैं तो दिल्ली में तो ये कार्यक्रम स्टार्ट हो चुका है। दिल्ली में आप लोग को बहुत ज़्यादा जो है ध्यान दिया जाएगा practical में। धीरे धीरे सभी स्टेट में यह जो है नियम लागू किया जाएगा, क्योंकि आप लोग को पता है कि सिर्फ दिल्ली में नहीं होगा, हर स्टेट में होगा, लेकिन धीरे धीरे थोड़ा टाइम लगेगा। दिल्ली में पहले शुरुआत की गई है। तो यदि आप दिल्ली के छात्र हैं तो आपके लिए बहुत अच्छी न्यूज़ है और आप लोग फीडबैक ज़रूर दीजिएगा अगर आप लोग से मांगा जा रहा है। आप लोग एक चीज़ ज़रूर दीजिएगा कि परीक्षा टाइम पर लिया जाए। मेन इम्पोर्टेंट चीज़ यही है, पढ़ाई करवाई जाए अच्छी तरीके से, practical पे ध्यान दिया जाए, ये सही बात है। और उसके साथ साथ जो है आप लोग का बीच बीच में टेस्ट लिया जाए, ये भी फीडबैक आप लोग दीजिएगा, क्योंकि बीच में अगर आपका टेस्ट लिया जाएगा तो आप लोग को एक्सपीरियंस पहले से रहेगा कि कैसा क्वेश्चन आता है एग्जाम में, क्या-क्या जो है क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो ये आप लोग ज़रूर बताइएगा फीडबैक में। उसके बाद ये चीज़ बताइएगा कि आप लोग का जो है एग्ज़ाम टाइम टू टाइम लिया जाए, सबसे इम्पोर्टेंट चीज़ यही है आप लोग के लिए, और इसके अलावा कुछ भी नहीं है। सभी छात्र एक ही चीज़ लिखिए कि हमें कुछ नहीं चाहिए, हमको एग्ज़ाम टाइम टू टाइम लेना। डिस्ट्रिक्ट को बोलिए कि एग्ज़ाम टाइम से लिया जाए, क्योंकि दो साल का कोर्स जो है वो चार सालों में पूरा हो रहा है, ये बिल्कुल गलत है, ये बिल्कुल सही नहीं है। तो फ्रेंड्स यही अपडेट था जो कि आप साथ शेयर करना था। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा। चलिए फ्रेंड्स आज नहीं, thank you.